नमस्कार, मैं रौनक शुक्ला, Prime News24 में आपका स्वागत है। खबर उत्तराखंड के देहरादून से है, जहां मुख्यमंत्री श्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने कहा, गुरुवार को IT park सहस्त्रधारा में सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम विभाग द्वारा स्थानीय उत्पादों के साथ साथ हथकरघा एवं हस्तशिल्प उत्पादों के विपणन प्रोत्साहन हेतु दून हाट का शुभारंभ किया। उन्होंने कहा कि नाबार्ड के सहयोग से निर्मित दून हाट दिल्ली हाट की तर्ज पर एक ऐसे स्थान के रूप में विकसित होगा, जहां देश विदेश के पर्यटकों को राज्य के स्थानीय उत्पादों के साथ साथ संस्कृति, कला एवं विशिष्टताओं से परिचित होने का अवसर मिलेगा। मुख्यमंत्री श्री त्रिवेंद्र ने कहा कि दून हाट की स्थापना से राज्य की परंपरागत विधा को बढ़ावा देने में मदद मिलेगी। दून हाट प्रदेश में संस्कृति ग्राम की परिकल्पना को साकार करने में मददगार होगा। उन्होंने कहा कि उत्तराखंड आने वाले पर्यटक उत्तराखंड की खासियत तथा उत्पादों के बारे में सवाल करते हैं। इस हाट की स्थापना से स्थानीय उत्पादों की उपलब्धता एक ही स्थान पर हो सकेगी। उन्होंने कहा कि प्रदेश में अन्य और स्थानों पर हाट की स्थापना से हमारे परंपरागत शिल्प एवं उत्पादों को बेहतर साधन एवं स्थान उपलब्ध होने के साथ ही हमारे शिल्पियों को भी पहचान मिलेगी। उन्होंने इस प्रकार के प्रयोगों के लिए राजस्थान में स्थापित शिल्पग्राम का उदाहरण भी दिया। मुख्यमंत्री श्री त्रिवेंद्र ने प्रदेश में परंपरागत शिल्प के संरक्षण, संवर्धन एवं प्रोत्साहन हेतु पारंपरिक कला संस्कृति की परंपरा को बढ़ावा देने एवं शिल्पियों की कल्पनाशीलता, योग्यता तथा कारीगरी को प्रोत्साहन करने एवं शिल्प क्षेत्र में विशिष्ट योगदान देने वाले पाँच शिल्पियों को उत्तराखंड शिल्प रत्न पुरस्कार योजना के अंतर्गत पुरस्कार स्वरूप एक एक लाख रुपए की धनराशि, अंगवस्त्र एवं प्रशस्ति पत्र प्रदान किया। वर्ष 2018 हेतु जिन सिद्ध हस्तशिल्पियों को शिल्प रत्न पुरस्कार प्रदान किया गया, उनमें श्रीमती बीना पुंडीर मुनिकीरेती, श्रीमती उषा नकोटी चंबा टिहरी गढ़वाल, श्री किशन राम बेरीनाग पिथौरागढ़, श्री भुवन चंद्र शाह रानीखेत अल्मोड़ा, श्री ललिता प्रसाद देवलधार बागेश्वर शामिल हैं। इससे पूर्व मुख्यमंत्री ने दून हाट में स्थापित विभिन्न समूहों एवं संस्थाओं द्वारा स्थापित स्टॉलों का निरीक्षण कर उनके प्रयासों की सराहना की। प्रमुख सचिव श्रीमती मनीषा पवार ने कहा कि उत्तराखंड के अतिरिक्त अन्य प्रांतों के उत्पादों के विपणन के उद्देश्य से विभिन्न कार्यक्रमों को आयोजित किए जाने हेतु दून हाट का वार्षिक कैलेंडर तैयार किया जा रहा है, जिनके माध्यम से देश विदेश के पर्यटक राज्य के स्थानीय उत्पादों के साथ साथ अन्य प्रांतों द्वारा विकसित किए गए उत्पादों, कला एवं विशिष्टताओं से परिचित हो सकेंगे। दून हाट को एक मोस्ट विजिटिंग डेस्टिनेशन के रूप में विकसित किया जाएगा। स्थानीय उत्पादों एवं शिल्प को राज्य सरकार द्वारा बढ़ावा दिए जाने के उद्देश्य से जनपद स्तर पर भीमतला चमोली, वीण पिथौरागढ़ एवं काशीपुर उधम सिंह नगर में भी नाबार्ड के सहयोग से रूरल हाट स्थापित किए जा रहे हैं। निदेशक उद्योग श्री सुधीर नौटियाल ने बताया कि दून हाट में स्थानीय उत्पादों के विपणन प्रोत्साहन हेतु 14 स्टॉल दुकानों का निर्माण किया गया है, जिसमें समय समय पर राज्य के विभिन्न जनपदों के लघु उद्यमियों, बुनकर एवं शिल्पियों को स्थानीय उत्पादों के विपणन प्रोत्साहन हेतु स्थान उपलब्ध कराया जाएगा। साथ ही हिमाद्री एवं हिलांस के स्थायी एम्पोरियम भी इस हाट में स्थापित किए जा रहे हैं। दून हाट में राज्य के शिल्पियों द्वारा विकसित किए गए विभिन्न उत्पादों की प्रदर्शनी दिनांक 12 दिसंबर से 16 दिसंबर 2019 तक आयोजित की जा रही है, जिसमें बागेश्वर, उत्तरकाशी, चमोली, पिथौरागढ़, नैनीताल, टिहरी, पौड़ी गढ़वाल, उधम सिंह नगर आदि जनपदों के विशिष्ट एवं स्थानीय उत्पाद विपणन हेतु उपलब्ध होंगे। इस अवसर पर विधायक श्री गणेश जोशी, उपाध्यक्ष उत्तराखंड हथकरघा एवं हस्तशिल्प विकास परिषद श्री रोशनलाल सेमवाल, आयुक्त उद्योग श्री एल फैनई, नाबार्ड के सीजीएम श्री सुनील चावला, उपनिदेशक उद्योग श्री अनुपम द्विवेदी आदि उपस्थित रहे। Prime News24 के लिए उत्तराखंड से ब्यूरो रिपोर्ट।